गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 24 अगस्त है तो DNA daily news paper analysis में हम लोग देखेंगे दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण और जनसत्ता में प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू ओरिएंट के साथ साथ कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया, ताकि आप UPSC, bpsc, UPPCS, MPPCS, RS जैसे पीसीएस दे रहे हैं तो आप लोगों के लिए current affairs के साथ साथ आपके जो concept based mains answer writing होते हैं उसके लिए उपयोगी बनाया जा सके। तो चलिए देखा आज का टॉपिक क्या है, हम कवर करने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे आज का डिस्कशन टॉपिक क्या है। तो हम बात करेंगे आज तटस्थ नहीं, भारत हमेशा शांति के साथ रहता है। तो जो यात्राएं भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा पोलैंड और यूक्रेन की की गई है उसमें अहम रोल ये बातें की जा रही है, अहम बातें की जा रही है तटस्थता के संदर्भ में, संप्रभुता के संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। मोदी ने जेलेंस्की को सौंपे चार भीष्म क्यूब, तो यह भीष्म क्यूब क्या है इस पर हम चर्चा करेंगे। वाहनों से होने वाले वास्तविक उत्सर्जन प्रयोगशाला परीक्षणों में कहीं से ज़्यादा कहीं अधिक ज़्यादा है। कहने का अर्थ है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन ऑक्साइड के संदर्भ में, नाइट्रस ऑक्साइड के संदर्भ में बातें की जा रही है, कार्बन डाइऑक्साइड के संदर्भ में बातें की जा रही है, वायु प्रदूषण के संदर्भ में बातें की जा रही है। तो हम इस पर एक विस्तृत चर्चा कर लेंगे। बढ़ता अंतरिक्ष कचरा चिंता की बात है, इसरो से सीखे दुनिया। तो माननीय राष्ट्रपति के द्वारा ये बातें की गई है हालिया संदर्भ में। तो देखेंगे हम अंतरिक्ष कचरा क्या होता है, अंतरिक्ष मलबा क्या होता है, अंतरिक्ष कचरे पर अंकुश लगाने संबंधी भारतीय पहल क्या है, वैश्विक पहल क्या है, अंतरिक्ष गतिविधियों से निपटान हो तो संयुक्त राष्ट्र की पांच संधियां कौन-कौन सी हैं, हालिया दिनों में इसरो का अंतरिक्ष प्रक्षेपण क्या-क्या है और इसरो रोड मैप क्या है। हम सारे तथ्यों की बात करेंगे पीटी प्लस मेंस एस्पेक्ट के संदर्भ में। और यहाँ से बहुत से प्रश्न आपको लगातार पीटी में पूछे जाते हैं, मेंस में पूछे जाते हैं और इंटरव्यू में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसे हम लोग देख लेंगे। रक्षा उद्योग को मजबूती देने के लिए भारत और अमेरिका में अहम समझौता हुआ है। अभी हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, वो अमेरिकी दौरे पर हैं, तो हम इसके संदर्भ में पहल को देख लेंगे, समझ लेंगे। उत्तरी क्षेत्र के जलाशयों का स्तर सामान्य से कम है, यह सी डब्ल्यू सी के द्वारा एक रिपोर्ट में बोली गई है। तो इसके सारे पीटी और मेंस एस्पेक्ट को समझने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट देखेंगे ई कॉमर्स नीति में देरी उपभोक्ताओं के हित में नहीं है, तो किस प्रकार की नीतियों में देरी हो रही है उस पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही संपादकीय में, आज के संपादकीय में देखेंगे चुनौतियों के बरकस समाधान। तो बदलते विश्व परिवेश में जो घटनाएं बदल रही हैं, हम राजनीतिक और रणनीतिक तरीके से लोगों के देशों के अंतर संबंध बदल रहे हैं, तो उस संदर्भ में हम समाधान क्या हो सकते हैं उसके लिए एक लेख आया है, संपादकीय, उसे हम देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। प्रशासनिक सेवाओं में लेटरल एंट्री के मायने क्या हैं, अर्थ क्या है, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट के साथ साथ इसके संतुलन की स्थिति को हम समझने का प्रयास करेंगे। तो अंत तक बने रहिएगा, लगातार हम चर्चा कर रहे हैं। चलिए, तो सबसे पहले लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, yukti ias को सपोर्ट कीजिएगा। yukti ias अब नए रूप में आ चुका है। yukti ias पहले ऐसे दिखता था आपको लोगों के साथ, अब ऐसे दिखेगा। तो इस लोगों को जहाँ जहाँ आप देख रहे हैं लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं इस बार कोड को स्कैन करके गूगल स्कैनर से, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको या कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिंक दिया जाता है, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Yukti I S dot in, और इस बार कोड को स्कैन करके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, डेली एम सी क्यू कराए जा रहे हैं जो परीक्षा उपयोगी है, और एक शेड्यूल के साथ कराया जा रहा है। सुबह आपको सुबह आपको मॉर्निंग में दस ए एम में कराया जा रहा है, रात को आठ पी एम में कराया जा रहा है। तो आप इसके साथ सब्जेक्ट दे दिए जाते हैं आपको, इसके अनुसार कराए जा रहे हैं। तो सारे एम सी क्यू में आप भाग ले सकते हैं। यह बाइलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश दोनों में एम सी क्यू होते हैं, तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। चलिए, अब हम समय नहीं गंवाएंगे, चीज़ों को आगे बढ़ेंगे। देखिए, अमेरिकी जो संदर्भ में बातें हो रही थी, यूक्रेन के संदर्भ में, जो उसका तटस्थ देश के संदर्भ में, नाटो के संदर्भ में, तो सारी बातें देखिए एक तरफ है। अब भारतीय दौरे के बाद जो अंतर्राष्ट्रीय समझौते के संदर्भ में बातें होती हैं उसको समझने का हम प्रयास करेंगे। देखिए, भारत हमेशा क्या बोलता है, मैंने कल भी इस पर चर्चा की थी, तो बातें की थी। भारत उन्नीस सौ सैंतालीस से या उससे पहले की जो बातें हैं, भारत उन्नीस सौ सैंतालीस से दो हज़ार चौबीस तक केवल दो तीन बातों को सामने रखता है। पहला, संप्रभुता की बात करता है, संप्रभुता की बात करता है, राष्ट्रीय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हित की बात करता है, अंतर्राष्ट्रीय हित की बात करता है, सह अस्तित्व की बात करता है, अस्तित्व की बात करता है, क्षेत्रीय अखंडता की बात करता है, है ना, जैसे हमारा क्षेत्रीय अखंडता वैसे हर देश का क्षेत्रीय अखंडता होगा। फिर उसके बाद संप्रभुता, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हित के बारे में, सह सह अस्तित्व के बारे में, क्षेत्रीय अखंडता के बारे में और अंतर्राष्ट्रीय दायित्व के बारे में बोलता है। अंतर्राष्ट्रीय दायित्व क्या है आपका, अंतर्राष्ट्रीय दायित्व क्या है, यही सब मुद्दे उसके रहते हैं जिसके आधार पर एक सशक्त देश, एक सशक्त जवाबदेह देश कैसे विश्व के जनमत को बेहतर कर सकता है, उसके आइडियाज़ को बेहतर कर सकता है, दोनों देश एक दूसरे से कैसे संबंध स्थापित करें ताकि दूसरे के लिए एक रोल मॉडल तय हो सके। इसी मुद्दे पर सारे भारत की विदेश नीति रहे हैं। तो जिसमें जब हम वैश्विक समुदाय से संदेश की भारत दो वर्ष पहले चल रहे रूस यूक्रेन युद्ध तटस्थ नहीं है, भारत हमेशा शांति के साथ रहा। राष्ट्रपति जो बोलो वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के साथ मुलाकात के बाद ये बातें कर रहे हैं। हालांकि देखिए, रूस और भारत का संबंध अपना अलग स्तर पर है, फिर भी भारत उस मुद्दे पर हमेशा रूस को बोलता है और उसे तटस्थ होने की बात करता है, थोड़ा सा कंट्रोल होने की बात करता है, साथ ही साथ समाप्त होने की, युद्ध को समाप्त करने की बात करता है, ताकि देखिए बातचीत किया और ताकि युद्ध समाप्त किया जा सके। मोदी और जेलेंस्की के बीच वार्ता के बीच संयुक्त बयान जारी किया गया। इसमें भारत ने यूक्रेन की क्षेत्रीय अखंडता संप्रभुता की बात की। मैंने क्या बोला, क्षेत्रीय अखंडता संप्रभुता भारत का एक मूल कुल टूल किट है विदेश नीति का। तो आप ध्यान रखिएगा, ये शब्द हमेशा याद रखिएगा। इस संदर्भ में प्रश्न आपको पीटी में भी पूछे जाते हैं, मेंस में भी पूछे जाते हैं और इंटरव्यू में यहाँ से बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसलिए क्षेत्रीय अखंडता संप्रभुता को बेहतर तरीके से करना है। हम पहला कारण जो है मोदी स्वयं की यात्रा ऐतिहासिक करार दिया। पहला कारण यह तो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में यूक्रेन स्वतंत्र देश बनने के बाद पहली बार किसी भारतीय प्रधानमंत्री का दौरा है। तो यह एक पीटी फैक्ट आपको यहाँ से प्रश्न मिलता है कि यहाँ यूक्रेन जब स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो यह भारतीय दौरा प्रधानमंत्री का है, पहला प्रधानमंत्री मोदी। ऐसे पहले ध्यान रखिए, ऐसे पहले वैश्विक नेता है जिन्होंने कुछ ही दिनों के अंदर रूस के साथ यूक्रेन की यात्रा की, अर्थात रूस का भी दौरा किए हाल ही में और यहाँ पर यूक्रेन का। तो यह दोनों देशों के राष्ट्रपति के साथ न सिर्फ द्विपक्षीय वार्ता की बल्कि उन्हें शांति के संदेश भी दिया। देखिए, निर्णय दोनों देश लेंगे, निर्णय दोनों देश ही लेंगे, रूस और रूस और यूक्रेन ही, कि हमें करना क्या है, हमें समाधान क्या करना है। पर इसके लिए भारत जो भारत जो अपनी नीति बता रहा है, नीति अनुसरण करने की बात कर रहा है, दोनों को तटस्थ होने की बात कर रहा है, दोनों को युद्ध समाप्त करने की बात कर रहा है, तो इसका अर्थ यह होगा ना कि वैश्विक समुदाय में भारत की रूपरेखा बदलेगी, रूपरेखा बदलेगी। अगर मान लीजिए किसी कारणवश, कोई भी कारण हो और अभी युद्ध समाप्त हो जाए, अभी रुक जाए, तो भारतीय विदेश नीति की विश्व में, विश्व के पटल पर, विश्व के एजेंसियों पर, जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ हो, संयुक्त राष्ट्र हो गया या अन्य एजेंसियां एस सी ओ, ब्रिक्स जैसे संगठन जो बनाए गए हैं, उसमें भारत की महत्ता बढ़ जाएगी। ऐसे महत्ता है और भी बढ़ जाएगी। तो इसलिए यह चीज़ें निर्मित होती है, इस चीज़ को समझने की आवश्यकता है। क्लियर है? तो इस संदर्भ में समझिएगा। नेक्स्ट है, आपको पीटी फैक्ट यहाँ से याद रखना है। क्या है? चार भीष्म क्यूब दिए गए हैं। तो देखिए, युद्धग्रस्त यूक्रेन को भारत ने शुक्रवार को दिया, उसके सबसे ज़्यादा जरूरत है। ये वह इस आपातकाल के इस्तेमाल होने वाले चिकित्सा सामग्रियों का एक किट होता है। यह देखिए, इसी में सारे चिकित्सा किट होते हैं, बेड होगा, दवाइयाँ होगी और जो आपको जो चेकअप के किट होते हैं वो आपको दिए गए। और इस किट को भारत ने खास तौर पे विकासशील देशों को चिकित्सा क्षेत्र में मदद करने के लिए शुरू किए गए प्रोजेक्ट आरोग्य मैत्री के तन, तन, सन, के तहत तैयार किया है। तो आपसे पीटी में प्रश्न पूछा जा सकता है कि आरोग्य प्रोजेक्ट आरोग्य मैत्री क्या है। तो यह एक प्रकार का भीष्म क्यूब है, चिकित्सा क्यूब है, जहाँ पर यह सब चीज़ें रहती हैं, जिसमें युद्धग्रस्त या किसी तरह आपदा आपदा आ गया उसमें इसके उपयोग किया। ईरान में, सॉरी तुर्की में हो वहाँ पर भेजा गया था, या और भी देशों में भेजा है, संयुक्त राष्ट्र के विभिन्न विभिन्न प्रोजेक्ट में इसे भेजा गया है। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा, इसके तहत मरहम पट्टी, इंजेक्शन आदि एक छोटा पंद्रह इंच का चिकित्सा पॉकेट होता है। छत्तीस छोटे छोटे चिकित्सीय पॉकेट को मिलाकर एक मदर क्यूब बनाया जाता है। इस तरीके से दो मदर क्यूब को मिलाकर एक भीष्म क्यूब बनाया जाता है। तो आपके यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, मदर क्यूब क्या होता है और भीष्म क्यूब क्या होता है। दो मदर क्यूब मिलकर एक मदर क्यू, एक एम, एक एम मिलकर एक भीष्म बनेंगे। ध्यान रखिएगा, भीष्म बनेगा भीष्म क्यू। तो इसे याद रखना है, इस तरीके से चीज़ों को कवर करना है। तो इस तरीके से आपको पीटी फैक्ट आपको चीज़ें उपलब्ध है। क्लियर है? आगे हम बात करते हैं, बाकी चीज़ें आपको समझ में आएगी जो मैं कल भी चर्चा किया था यूक्रेन पर, अभी आज भी किया। तो अब नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। देखिए, वाहनों ने होने वाले वाहनों से होने वाले वास्तविक उत्सर्जन प्रयोगशाला में परीक्षणों से कहीं ज़्यादा है। कहने का मतलब है कि रियल अर्बन एनिमेशन जो है के पहल के तहत एक अध्ययन सड़कों पर चलने वाले वाहन उत्सर्जन के मापने के लिए रिमोट सेंसिंग तकनीक का उपयोग किया गया। वैश्विक जो थिंक टैंक है international council on clean transportation की तकनीक विश्लेषण के साथ इसका अध्ययन किया गया, जिसमें भारत के चरण छः बी एस सिक्स जो है उसके वाले निजी कारों में नाइट्रोजन ऑक्साइड उत्सर्जन भारत के चरण फोर वाले कारों की तुलना में इक्यासी प्रतिशत कम है। अर्थात कहने का मतलब है कि हम वाहनों में अगर टेक्निकल तकनीकी तौर पर क्षमता विस्तार कर लें, टेक्निकल तौर पर हम जिससे उत्सर्जन को कम कर सके, हानिकारक उत्सर्जक तत्वों को कम कर सके, तो हम पर्यावरण को बेहतर कर सकते हैं। कहने का अर्थ यही है। तो इस रिपोर्ट में बातें की गई है ना कि जो बी एस फोर का जो बस है की तुलना में बी एस सिक्स के से पंचानवे प्रतिशत कम नाइट्रोजन ऑक्साइड का उत्सर्जन करता है। अर्थात हम पहले बी एस स्टैंडर्ड फोर का, तो कमेंट सेक्शन में मुझे पहले यह बताइएगा बी एस का अर्थ क्या है। मैं पहले भी जब भी वायु प्रदूषण होता है तो उसमें बी एस का चर्चा किया है ना, किया हूँ ना। तो आप लोग जो स्टूडेंट हैं, नए स्टूडेंट हैं, तो आपको सर्च करना। रीज़न यह है कि सारी चीज़ें मैं बताना शुरू कर दिया तो यह ये घंटे ये जो वीडियो सेशन होगा जो महत्वपूर्ण टॉपिक को पहले कवर करना है वो दो से तीन घंटे का हो जाए, इसलिए कुछ सर्च कर लेना आप लोग को। सर्च नहीं करेगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा सर मुझे नहीं मिला, तो मैं उसका जवाब वहाँ दे दूँगा। क्लियर है? तो बी एस सिक्स जब भारत यूज करता था तो उत्सर्जन मान लीजिए आपको कितना हो रहा है, हंड्रेड परसेंट मान के लिए उत्सर्जन हो रहा है। अब बी एस सिक्स का उत्सर्जन जब प्रयोग करने लगा इंजन तो घट के कितना हो गया, बीस परसेंट, यानी कहने का मतलब पंचानवे फीसदी कम उत्सर्जन हो रहा है ना, तो पंचानवे प्रतिशत कम हो गया, अर्थात पाँच प्रतिशत उत्सर्जन हो रहा है उसके वायु प्रदूषण में। तो ध्यान रखिएगा, इतना कमी आना, पंचानवे प्रतिशत का कम आना, अर्थ यह कहता है ना कि हम वायु को बेहतर करने का प्रयास करें, वायु के कंपोनेंट को सही रहने का प्रयास कर रहे हैं। क्योंकि प्रदूषण क्या है, प्रदूषण वायु में जितने भी कंपोनेंट हैं उसमें हम सारे तत्वों की शामिल कर लेते हैं, उसमें भागीदारी में वृद्धि कर देना, भागीदारी में वृद्धि कर देना, अर्थात मान लीजिए वायु में सभी है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड है, फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, इस तरह सल्फर डाइऑक्साइड, इस तरह सारे तत्व मिले हुए हैं। अगर मान लीजिए हम किसी प्रदूषक की सबकी मात्रा सेम अलग अलग है, मान लीजिए कोई दो प्रतिशत, कोई पाँच प्रतिशत, कोई बीस प्रतिशत, ऐसे संयोग किए हुए हैं। अब इसकी मात्रा को हम अगर बढ़ा देते हैं वही वायु प्रदूषण कहलाता है। तो उसके मात्रा में हम क्या करें, नियमित रूप से कम करने, इस तरीके से जो जो फेडरल इंटरनेशनल डी लाओ ऑटोमोबाइल्स ऑटोमोबाइल्स जो फाउंडेशन के निदेशक है, उन्होंने भी यह बात की कि सीएनजी वह स्वच्छ ईंधन विकल्प नहीं है जिसका वादा किया जा रहा है, जबकि दिल्ली प्रदूषण से जुड़ रही है वो शहर के लोगों को दम घुटने का अध्ययन दिखा रही है। कम कम दिखाई देने वाला घातक ईंधन समान नहीं है। इस इसके संदर्भ में बातें की जा रही है कि जो हम प्रयोग कर रहे हैं ना, पहले से बातें चल के आ रही है। तो एक देखिए, भारत में पहली बार इनमें सड़कों में मोटर वाहनों उत्सर्जन पर्याप्त आंकड़े एकत्र किए गए हैं, इसलिए अब तक समय आ गया है कि हम अपनी उत्सर्जन परीक्षण व्यवस्थाओं को पुनर्विचार करें और शून्य उत्सर्जन वाहनों को अपनाने का प्रयास करें। तो इस, इसी के संदर्भ में बातें आ रही है कि जो फाउंडेशन के निदेशक उप निदेशक साला वाटसन, उन्होंने क्या बोला है कि आपको ये चीज़ें जो बताई जा रही है वो गलत है, इसके जगह पर हम वैकल्पिक उपयोग कर सकते हैं, जिसमें हम सुप्रीम कोर्ट के हालिया जो ऑटो जो ऑटोमेटिक स्टैंडर्ड जो एक सौ सत्तर को अंतिम रूप देखने और राष्ट्रीय क्षेत्र की रिमोट सेंसिंग को लागू करने का निर्देश दिया था, उसी के आधार पर बातें उभर कर सामने आ रही है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए, इस बीच ऑटो जो एलपीजी है, तरल पेट्रोलियम गैस को पर्यावरण के अनुकूल ईंधन विकल्प के रूप में विचार करने के लिए दबाव बढ़ रहा है। तो अर, तो मुझे यह बताइएगा, ऑटो जो तरल पेट्रोलियम जो पेट्रोल गैस पेट्रोलियम गैस है वो क्या होता है? आप सभी लोगों को मैंने सब सभी चीज़ों पर चर्चा कर रखा है, थोड़ा जोर दीजिएगा, नहीं होगा कमेंट सेक्शन गूगल सर्च कीजिएगा, ठीक है ना, गूगल सर्च सर्च कीजिएगा, कुछ चीज़ें और सीख जाइएगा। चलिए, इस तरीके से ये चीज़ें रिपोर्ट में बातें की जा रही है। सबसे इम्पोर्टेंट आज के सेशन का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है और आने वाले एग्जाम से यहाँ से एक प्रश्न जरूर होंगे, तो यहाँ से चीज़ों को कवर करने का प्रयास कीजिएगा। बढ़ता अंतरिक्ष कचरा चिंता के बात है, इसरो से सीखे दुनिया। तो देखिए ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत की उपलब्धियों को असाधारण बताते हुए इसरो एक देश के रूप में हमारी क्षमता बढ़ बढ़ी है। इसरो इससे सॉरी इसरो ने इससे एक देश के तौर पर क्षमता बढ़ी है। साथ ही साथ मुर्मू ने अंतरिक्ष के बढ़ते कचरे पर चिंता जताई, कहा इस मामले में दुनिया इसरो से सीखने की जरूरत है, जिसने कचरा मुक्त अभियान संकल्प जताया है। इसरो ने 2030 तक अपने सभी अंतरिक्ष अभियानों के कचरा मुक्त करने का लक्ष्य रखा था। देखिए एक पीटी आपको फैक्ट यहाँ से मिल गया, कब तक भारत अंतरिक्ष में कचरा जो है ना मुक्त करने का लक्ष्य रखा, अपना जो कचरा है अंतरिक्ष कचरा अभियानों का वो कब तक करा, तो 2030 तक रखा है। तो राष्ट्रपति जो है ना, राष्ट्रपति चंद्रयान थ्री के पिछले साल पच्चीस तेईस अगस्त को चंद्रमा सफल लैंडिंग के पहली वर्षगांठ पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रही थे। तो आज के दिन ही चंद्रमा लैंडिंग किया था चंद्रमा पर हमारा चंद्रयान थर्ड, तो इसे ध्यान रखिएगा, ये सब पीटी फैक्ट याद रखना है। चंद्रयान के सारे थर्ड के सारे टॉपिक जो है उसको रिवाइज कर लेना है, प्रश्न आपको यहाँ से पूछे जा सकते हैं, ये सब चीज़ें ध्यान रखिएगा। चलिए बातें यहाँ हो गई, सारी चीज़ें हो गई।
अब ध्यान, चंद्रयान अभियान की सफलता का जिक्र करते हुए मुर्मू जी ने कहा कि यह दुनिया के लिए एक नज़ीर है। इसरो ने एक साथ सौ सैटेलाइट लॉन्च कर इतिहास रचा था। इसरो के प्रयासों को स्वास्थ्य, परिवहन, सुरक्षा, ऊर्जा, पर्यावरण सुरक्षा, तकनीक जैसे क्षेत्रों के असीमित लाभ होता है। तो इसका अर्थ यह है कि इसरो केवल तकनीकी तौर पर लाभ नहीं लेता है, वो सामाजिक दायित्व को पूरा करता है, सामाजिक स्वास्थ्य संबंधी दायित्व को पूरा करता है, सुरक्षा संबंधी दायित्व को पूरा करता है, संरक्षा संबंधी दायित्व को पूरा करता है। तकनीकी तो है ही है, तो ध्यान रखिए पर्यावरण के विकास के, पर्यावरण को बेहतर आकलन करने के लिए भी हमारे लिए डाटा एनालिसिस करवाता है। तो ये सब चीज़ें हैं ना, आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता। भारत अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था में आठ अरब डॉलर है, पर अगले दस वर्षों में चौवालीस पैंतालीस अरब डॉलर तक पहुंच सकती है। तो ये अभी आंकड़ा आपको याद रखना है। वर्तमान में भारत का अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था कितना है, आठ अरब डॉलर का है, तो अगले दस वर्षों में यह चालीस से पैंतालीस अरब तक हो जाएगा। तो ये सब आंकड़े आपको याद रखने हैं। दो चीज़ें मैं यहाँ से एक पीटी फैक्ट है, एक पीटी फैक्ट यहाँ पर है, आपको एक पीटी फैक्ट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है क्या क्या उपयोग हो सकता है, इसके बाद एक पीटी फैक्ट यहाँ है। चलिए इसके अतिरिक्त हम बात करें अंतरिक्ष कचरा जो मलबा जो बात हो रही है या अंतरिक्ष गार्बेज हम गार्बेज के तौर पर देखते हैं, तो ध्यान रखें इसे अंतरिक्ष का कबाड़ के नाम से जाना जाता है। जो हम कबाड़ छोड़ देते हैं ना अपने घर के या बाहर या अपने घर के किसी स्टोर रूम में, तो जाके देखिए अव्यवस्थित होता है और वो सम, वो हमें नुकसान पहुंचाता है किसी न किसी रूप से। तो यह मनुष्यों द्वारा अंतरिक्ष में छोड़ा गया कोई भी मशीनरी या मलबा के तौर पर होता है, जिसमें इस मलबे में प्रयोग किए गए रॉकेट होते हैं, जो प्रयोग करते हैं हम लोग रॉकेट निष्क्रिय उपग्रह होते हैं, अंतरिक्ष निकायों के टुकड़े होते हैं, एंटी सैटेलाइट सिस्टम होते हैं, ये सेट जो होते हैं उत्पन्न मलबा शामिल किया जाता है। तो कुल मिलाकर अगर हम बात कर ले तो इस प्रकार से आपको मलबा दिखेगा। देखिए पृथ्वी जो है उसके अंदर जो उसके आसपास जितने हैं मलबा की संख्या ज़्यादा है, उसके दूर जो हम लोग जियो सिंक्रोनस और लो ऑर्बिट का जो हम भेजते हैं, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट जो हम डेब्रिज है अर्थात गार्बेज जो है कचरा, वो आप देख सकते हैं इस ऑर्बिट पर कितना कचरा है। और लो ऑर्बिट अर्थात लो अर्थ पर हम जो भेजे हुए हैं अंतरिक्ष मिशन, उसके गार्बेज किस तरह के देख रहे, पृथ्वी ही नज़र नहीं आ रही, इतना गार्बेज हमारे इकोसिस्टम में बनी हुई है। अगर मान लीजिए किसी कारण किसी गुरुत्वीय शक्ति का कम हो जाना या किसी प्रकार से अंतरिक्षीय प्रभाव हो, मान लीजिए जिसके कारण ये गार्बेज अपने संतुलन खो दे, तो समझ सकते हैं पृथ्वी का क्या होगा, एक चुटकी सेकेंड में पृथ्वी समाप्त हो जाएगी। समझ रहे इस चीज़ को? या एक गार्बेज किसी तरह अपने पथ से प्रदर्शित हो गया, दूसरे गार्बेज को प्रभाव करेगा, दूसरा तीसरा को करेगा, इसी तरह से सभी एक दूसरे को प्रभावित करेंगे और कमोबेश क्या होगा, हमारा अंतरिक्ष जो इकोसिस्टम है वो प्रभावित होगा। तो यह गार्बेज जो होता है ना, गार्बेज कितना खतरनाक है, अगर आप एक आंकड़ा लगा के रखिए ना, अगर गार्बेज अगर अपने पृथ्वी के धरातल पर गिरता है तो क्षुद्र ग्रह जितने असर करते हैं ना उतना वो असर करता है। तो इस तरीके से चीज़ें बहुत से, हालांकि गार्बेज वायुमंडलीय दबाव में जैसे गुरुत्वाकर्षण शक्ति में आते हैं, भारत के विश्व के पृथ्वी के अंतरिक्ष के दायरे में आते हैं, जैसे ही वो भारत के, सॉरी भारत में कह रहा हूँ, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के संदर्भ में आता है, अंतरिक्ष बेल्ट के संदर्भ में आता है, तो बहुत से गार्बेज ऑटोमेटिक जल जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। पर बहुत बड़े बड़े गार्बेज होंगे जो पृथ्वी के सतह पर आ सकते हैं। हाल ही में भारत इसरो का मलबा, आपको अंतरिक्ष का मलबा कहाँ मिला? ऑस्ट्रेलिया के तट पर। नासा का मलबा आपको हिंद प्रशांत क्षेत्र में मिला। तो इस तरीके से गार्बेज गिरते हैं देश पर। ऐसा नहीं कि गार्बेज पूरा गार्बेज समाप्त हो जाएगा, ऊपर ही जल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर हम गार्बेज की बात करें स्पेस डिब्रिज का, तो ध्यान रखिएगा, तो हम ध्यान रखिएगा कि उन्नीस सौ सत्तावन में हमारी स्थिति कैसी थी, एक लग रहा है एक भी नहीं है, पर 2005 तक आते आते पृथ्वी ऐसी हो गई। मलबे के तौर पर 2018 की बात करें तो हम ऐसे हो गए हैं, और 2030 में हम बात करें तो पृथ्वी नज़र नहीं आएगी, गार्बेज ही नज़र आएगा। जो डिब्रिज के तौर पर हम बात करते हैं, मलबे के तौर पर बात करते हैं, तो मलबा हमारा भरा पड़ा रहेगा। तो इस तरीके से हम डाकयार्ड बना देंगे अंतरिक्ष को, अपनी पृथ्वी को। तो इस तरीके से देखिएगा हम अगले 30 तक ऐसे स्थिति में, इसलिए भारत ने अपने रोड मैप तैयार कर लिया कि 2030 तक हम क्या करेंगे, अपने जो भी सैटेलाइट भेजें उसके लिए जीरो हम लोग डिब्रिज करेंगे, अंतरिक्ष मलबा करेंगे, अंतरिक्ष कचरे को करेंगे, कम करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से अंतरिक्ष मलबे में अधिकांश रॉकेट प्रक्षेपण सामग्री और निष्क्रिय उपग्रह शामिल होते हैं। अधिकांश मलबा पृथ्वी की सतह से 2000 किलोमीटर के अंदर है। ध्यान रखिएगा, सबसे ज़्यादा आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर है, निम्न आपको कक्षा में है, निम्न पृथ्वी लियो ऑर्बिट में है। हालांकि कुछ मलबा भूस्थिर कक्षा भूमध्य रेखीय से दूर पैंतीस सौ पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर ऊपर भी है, जिसे जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये दोनों ऑर्बिट पर है, ऐसा नहीं कि और केवल लियो पर है। तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे अंतरिक्ष के कचरे में अंकुश लगाने के लिए भारतीय पहल क्या है। तो देखिए वर्ष 2022 में इसरो ने टकराव के खतरों को वाली वस्तुओं को लगातार निगरानी करने, अंतरिक्ष मलबे में विकास की संभावनाओं का आकलन करने के लिए, अंतरिक्ष कचरे में उत्पन्न जोखिम को कम करने के लिए system for safe and sustainable operation management I S four O M की स्थापना की है। तो आपको यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा I S four O M क्या है, तो इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। एक सिस्टम बनाया है जिसमें हम निगरानी कर सकते हैं। फिर इसरो ने क्या किया, इसरो ने अन्य अंतरिक्ष वस्तुओं के साथ टकराव से बचने के लिए वर्ष 2022 में भारतीय परिचालन अंतरिक्ष संपत्तियों की सहायता के लिए 21 टकराव परिहार अभ्यास किए, जिसके आधार पर हम आपात स्थिति में चीज़ों को कंट्रोल कर सके। इसरो ने अंतरिक्ष कचरे को खतरे की निगरानी के लिए कम करने के लिए अंतरिक्ष कचरा अनुसंधान केंद्र भी स्थापित कर रखा है। नेत्रा परियोजना इसने चलाया है, जिसमें भारतीय उपग्रह द्वारा कचरे और अन्य खतरों का पता लगाने के लिए अंतरिक्ष में स्थापित प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली को विकसित किया है। तो नेत्रा परियोजना क्या है, इसे याद रखिएगा, यह आपको प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली विकसित किया भारत।
अब विश्व की पहल क्या है, तो ध्यान रखिए अंतर एजेंसी अंतरिक्ष मलबा समन्वयक समिति एक बनाई गई है, जिसे हम लोग आई ए डी सी कहते हैं, inter agency inter agency space debris जो कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाया गया, जिसके तहत क्या है, एक अंतर्राष्ट्रीय सहकारी मंच है, अंतर्राष्ट्रीय सहकारी मंच है, ध्यान रखिए, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की गई, ताकि अंतरिक्ष मलबे के मसौदे को प्रस्तुत किए गए अंतरिक्ष अन्वेषण करने वाले देशों के बीच प्रयासों को सम्मिलित किया जा सके और कचरे को कम करने का प्रयास किया जा सके। संयुक्त राष्ट्र ने अंतरिक्ष मलबे को कम करने के साथ साथ बाह्य अंतरिक्ष जो गतिविधियां उसको दीर्घकालिक स्थिति स्थितियों को नियंत्रित करने के लिए दिशा निर्देश दे रखा है। बाह्य अंतरिक्ष शांतिपूर्ण उपयोग के लिए समिति स्थापना कर रखा है कि हम अंतरिक्ष को है ना, बाह्य अंतरिक्ष जो हमारा है उसके लिए हम क्या युद्ध क्षेत्र नहीं बनाएंगे, तो इसके, इसके लिए हम लोग ए सेट जो परियोजना चलाते हैं उसके लिए यहाँ पर चीज़ें अनुबंधित की जाती है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी जो है उसने स्वच्छ अंतरिक्ष पहल के लिए ध्यान रखिएगा शुरू की है, जिसका उद्देश्य अंतरिक्ष मलबे की मात्रा कम करना और अस्थायी अंतरिक्ष गतिविधियों को बढ़ावा देना। तो इस तरीके से यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने भी काम किया है। देखिए अंतरिक्ष जो अंतरिक्ष गतिविधियों से निपटाने संयुक्त राष्ट्र के पांच आपको संधियां हैं, तो पांच संधियां बाह्य अंतरिक्ष संधि उन्नीस सौ सड़सठ याद रखना है, बचाव समझौता उन्नीस सौ अड़सठ याद रखना है, फिर उसके बाद दायित्व अभिसरण उन्नीस सौ बहत्तर याद रखना है, पंजीकरण पंजीकृत जो अभिकरण अभिसमय है जो कंजर्वेशन है उन्नीस सौ छिहत्तर उसे याद रखना है, द मून एग्रीमेंट आपको यह याद रखना है उन्नीस सौ उनासी। तो इस तरीके से याद रखिए, वो नाइनटीन सेवेंटी नाइन को याद रखना। इस तरीके पांच संधियां हैं जो अंतरिक्ष को कंट्रोल करती है, अंतरिक्ष में नियमन के साथ हमारे अंतरिक्ष यान को भेजने का अनुमति देता है। ऐसा नहीं कि कोई देश अपनी मनमानी से भेज देगा, मनमानी से तरीके करने लगेगा, सभी संधियों के तहत बंधे हुए हैं। इसकी निगरानी विभिन्न संस्थाओं के द्वारा की जाती है। इसे आराम से देख लीजिएगा आप लोग। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए हम कुछ चीज़ों को देखेंगे हाल में अंतरिक्ष जो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है अंतरिक्ष हालिया अंतरिक्ष प्रक्षेपण। आदित्य एल वन भेजता है भारत, कब भेजा है एल वन, तो आपको याद रखना दो सितंबर दो हज़ार तेईस को अपने सौर विज्ञान मिशन जो एल वन है, लैग्रेंज वन पॉइंट है, सूर्य का लैग्रेंज पॉइंट जो एल वन पॉइंट होता है, उसके लिए छः जनवरी दो हज़ार चौबीस को अंतरिक्ष के पहले चारों चक्कर करने वाले एक युद्धाभ्यास किया। युद्ध अभ्यास मतलब वो युद्धाभ्यास मत समझ लीजिएगा कि युद्ध करने के लिए, अपना तकनीकी विकसित करने के लिए, जिसमें दो जुलाई दो हज़ार चौबीस को एल वन चारों ओर परिक्रमा पहली पूरी की। इसमें मई दो हज़ार चौबीस में जमीन पर वेधशालाओं में चंद्र कक्षाओं के अंतरिक्ष यान मिल, मिलकर एक सौर तूफान का अध्ययन किया। हालिया एक मैंने इस पर आपको वीडियो भी बनाया था, याद होगा आप लोग अगर आप लोगों को तो। तो यहाँ से बार बार आपको क्या किया जाता है, अध्ययन किया जा रहा है। इसके तहत Gaganyaan T V T T V D one इसे नाम दिया गया, जिसमें टे, अपने टेस्ट व्हीकल को बनाने का काम किया था, जिसमें एल फोर्टीन जो विकास इंजन लगाए गए थे। इक्कीस अक्टूबर 2023 को अपने गगनयान मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन के हिस्से में पहला निरस्त निरस्त मिशन करने का लिया था और उसके बाद फिर से mission crew escape system develop किया, टीवी से अलग होने वाले क्रू मॉड्यूल को सुरक्षित किया और लिया बंगाल की खाड़ी में गिरने वाले पहले क्रू मॉडल गति को कम करने की क्षमता को प्रदर्शित किया और अर्थात क्रू मॉडल भारतीय नौसेना पोत आईएनएस शक्ति द्वारा बरामद किया गया। ये सब आंकड़े दिए गए हैं तो इसे याद रखिएगा। गगनयान टीवीडी अर्थात हमने अभी अपने गगनयान मिशन के लिए जो यान होता है उसको पुनः भारत भारत के ज़मीन पर लाना, कैसे हम इस तकनीक को डेवलप करें, उसके लिए टीवी टी वी डी वन का प्रक्षेपण किया गया, जो सफल परीक्षण था। तो इसे याद रखना आप लोगों को। एक्स एक्सपोसेट याद रखना है, ये इसरो ने 1 जनवरी 2024 को अपने अर्थात पहले ही शुरुआत साल के शुरुआत में इसने भेजा था एक्सरे पॉलीमीटर मीटर सैटेलाइट को, जिसको एक्सपोसेट कहते हैं। प्रक्षेपण के लिए समान नए साल का जश्न मनाया था और यह अध्ययन करेगा कि विभिन्न खगोलीय पिंडों से निकलने वाले विकिरण ध्रुवीकरण कैसे होता है, उनका कैसे। नासा इससे इमर्जिंग एक्स पोलरीमेट्री एक्सप्लोरर के बाद दूसरी ऐसी अंतरिक्ष आधारित वेधशाला है जो 2021 में लॉन्च किया गया था। ध्यान रखिएगा, एक्सपोसेट पर लगे दो उपकरण जिसमें एक्सपो जो एक्स स्पेट है और पॉलीलिक्स कहा जाता है, 5 से 10 जनवरी काम करना शुरू कर दिया। तो ये एक्सपोसेट जो है आपको 1 जनवरी 2024 को भारत के द्वारा भेजा गया था। इनसेट थ्री डी एस याद रखना है, यह भी यह 17 फरवरी 2024 को भेजा गया था जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल से, जी एस एल वी से, पर मौसम संबंधी उपग्रह है। ध्यान रखिएगा, मौसम संबंधी उपग्रह यह है जिसमें INSAT three D S launch किया। इसने मिशन नासा और ISRO synthetic aperture radar NISAR mission के सम-, समक्ष वहन का विश्वसनीयता साबित करने के लिए महत्वपूर्ण था। तो इस तरीके से ध्यान, जिसे दो, अब तक 2025, अब 2025 की शुरुआत में लॉन्च किए जाने की उम्मीद है। ध्यान रखिएगा जी एस एल वी किसको, निसार को, ध्यान रखिएगा। जी एस एल वी इस संस्करण के पहले 2023 में N V S zero one उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च कर चुका है। तो इस तरीके से इनसेट भेजा है भारत थ्री डी एस। इसके बाद R L V T D renewable launch vehicle system हमारे टेक्नोलॉजी डेवलप किया गया, डेमोन्स्ट्रेशन किया गया इसका 22 मार्च और 7 जून को। तो ध्यान है कर्नाटक के चल चलकेरे में अपने एरोनॉटिकल टेस्टिंग रेंज दो लैंडिंग प्रयोग L L E X zero two और एल एक्स जीरो थ्री के पुष्पक नामक परियोजना लॉन्च किया। तो नाम याद रखना पुष्पक, तो पुष्पक नामक परियोजना के लॉन्च किया था। लॉन्चिंग व्हीकल डाउन स्केल संस्करण का उपयोग किया गया, जो क्या किया चिनुक हॉस्पिटल पुष्पक यानी हेलीकॉप्टर जो था उसमें जो पुष्पक वाहन को गिराकर अंतरिक्ष में लैंडिंग की स्थितियों का अनुकरण किया गया। इस तरीके से हमने डेमोन्स्ट्रेशन किया R, R L V T D का। स्मॉल स्मार्ट सैटेलाइट लॉन्चिंग जो व्हीकल है एस एस एल वी का तीसरा और अंतिम, ध्यान रखिएगा, उड़ान शुरू किया भारत ने 16 अगस्त 2024 को, जिसमें हमने ई ओ एस जीरो एट और एस आर जीरो डेमो, डेमोसेट उपग्रह को कक्षा में स्थापित किया। तो इस तरीके से भारत ने अपने नए पेलोडों को निर्मित किया, जिसमें हम स्मॉल सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल को डेवलप किए फिर से तीसरे पड़ाव पर। इसरो रोड मैप क्या है, न्यू इंडिया स्पेस ध्यान रखिएगा लिमिटेड परिचालन जिम्मेदारी सौंपने के बाद इसरो ने अनुसंधान प्राथमिकता दी है। अब अनुसंधान रिसर्च करेगा भारत इसरो। और दिसंबर 2023 में इसरो के अध्ययन एस सोमनाथ ने गगनयान के लिए 2047 तक 25 साल के रोड मैप की क्या किया है, तो ये घोषणा की है। 2040 में चक चंद्रमा में भारतीय लैंडिंग के रूप में चंद्र अन्वेषण रोड मैप से जोड़ता है। तो भारत 2040 से चंद्रमा में लैंडिंग रोड मैप तैयार किया। इस तरह हम लोग डार्किंग और चंद्रमा के आवास के निर्माण की भी चर्चा कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम लोग रोड मैप तैयार कर रखा है, जिसमें हम चालक दल चंद्र मिशन देंगे, भेजेंगे, एक नमूना वापसी मिशन रहेगा, चंद्रमा के सतह पर लंबी अवधि तक के मिशन रहेंगे। लासा के, नासा के लूनर गेटवे और जो है उसके तहत हम डॉकिंग और चंद्रमा के मानव आवास की भी बात कर रहे हैं। गगनयान की बात करें, हाल ही में गगनयान के लिए तीन जो आपको चार लोगों का चयन किया गया था, विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला, गुप्त कैप्टन प्रशांत नायर, अजीत कृष्णन, अंगद प्रताप। तो इस तरीके से नासा जो अंतरिक्ष जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की उड़ान के पहले उन्नत प्रशिक्षण के लिए अमेरिका गए थे और शुक्ला जो शुक्ला थे आपको विंग कमांडर शुभांशु शुभांशु शुक्ला, उनको प्रशिक्षण दिया गया और नायर को रखा गया है क्या बैकअप के लिए। मिशन का संचालन नासा के इनपुट और स्पेस ऑक्स के लॉन्च वाहन क्रू कैप्सूल के उपयोग किया जाएगा। यह 2025 में निर्धारित है गगनयान मिशन। तो इस तरीके से चीज़ें आपको याद रखनी है। अगली पीढ़ी का प्रक्षेपण यान नासा का सॉरी इसरो का क्या है इसे भी याद रखना है, जिसमें हम बात करेंगे भारत बी एस पूर्णतः विकसित चंद्र कार्यक्रम कार्यक्रमों के दोनों और आकांक्षाएं रखता है, जिसमें नए प्रक्षेपण यान की आवश्यकता है जो अपने P S L V launch vehicle है और जी एस एल वी जो पोलर और जियो सिंक्रोनस जो जी एस एल वी रॉकेट की बात करता है, हर प्रक्षेपण में आपको भारी पेलोड ले जाता है। तो इसके अगली पीढ़ी पेलोड जिसमें एन जी एल भी कहते हैं, अर्थात नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल बनाया जा रहा है, इसमें एस इसरो के ने एस शिव कुमार के नेतृत्व में। तो ध्यान रखिएगा नेक्स्ट जनरेशन लॉन्चिंग व्हीकल किन के नेतृत्व में टीम गठित की गई थी, तो याद रखिएगा एस शिव कुमार के नेतृत्व में। इन्हें फरवरी में केंद्रीय मंत्रिमंडल को एक परियोजना रिपोर्ट सौंपी, जिसमें विनिर्माण की आवश्यकता सहित एन जी एल भी के लिए निधि और विवरण का अनुरोध किया गया था, जिसमें इसरो ने जो N G I N G L भी जो एक तकनीक है, तीन चरणीय प्रक्षेपण यान है। ध्यान रखिएगा एल भी कितने चरण है, तीन चरण। पहले चरण में क्या होगा, एक अर्ध क्रायोजेनिक इंजन होगा, एक तरल इंजन होगा और एक क्रायोजेनिक इंजन होगा। तो इस प्रकार से क्या करेगा, तीन इंजन का बनाने का तीन, तीन चरणीय यह प्रक्षेपण यान होगा।
अगर एन जी एल भी तैयार हो जाता तो इसरो जी एस एल वी के उपयोग जारी रखने की योजना नहीं बना रहा था, तो उसे पेंडिंग कर देगा। उसके बाद N G B, N G L भी ही जाएगा, नेक्स्ट जनरेशन लॉन्चिंग व्हीकल ही अब लैंड कर आपको अंतरिक्ष को, अंतरिक्ष में जितने भी उपग्रह लेकर जाएगा। अब पी एस एल वी के उत्पादन पहले से ही लार्सन एंड टुब्रो और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नेतृत्व वाले एक निजी संघ को किया गया है। देखिए मुख्य उद्देश्य क्या है ना, जो भारी चीज़ें हैं जिस पर ज़्यादा पैसे लगते हैं तो उसको क्या करना, निजी क्षेत्रों के लिए दे देना। हम केवल रिसर्च एंड डेवलप करेंगे, सरकारी एजेंसियाँ इसरो केवल रिसर्च करेगी, अंतरिक्षीय रिसर्च करेगी, उपग्रहों की रिसर्च करेगी, जिससे हम और भी बेहतर उन्नत तकनीक डेवलप कर सकें। हम सरकारी चीज़ों को कब तक अपने कंट्रोल में रखेंगे। जैसे स्पेस एक्स के आ जाने से, स्पेस एक्स के आ जाने से अमेरिकी अंतरिक्ष अंतरिक्ष एजेंसियाँ कैसे काम करें, सोच के देखिएगा। तो इसी तरह भारत में अगर इस तरह के निजी एजेंसियाँ काम करेगी, बेहतर प्रबंधन कर पाएगी, बेहतर हमें रिजल्ट दे पाएगी, तो हम बेहतर ही चीज़ों को कर पाएंगे, दूसरों के सेवाओं की पूर्ति कर पाएंगे, जो देशों के बड़े अन्य देशों के लिए हम बाज़ार क्रिएट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आपको याद रखना है, इसका नेगेटिव पक्ष नहीं देखना है, पॉजिटिव पक्ष देखना है। हालांकि नेगेटिव हर चीज़ का होता है, पर ज़्यादा तिल का तार नहीं बनाना है, ठीक है। अब इस तरीके से rocket L L V M three rocket जो G S L V mark three का दूसरा नाम है, एक अर्ध क्रायोजेनिक इंजन विकसित कर रहा है। तो आपसे प्रश्न यहाँ से पीटी में पूछा जा सकता है, L V M three rocket किस प्रकार का इंजन वाला आपको प्रक्षेपण यान है, तो अर्ध क्रायोजेनिक इंजन वाला है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्रायोजेनिक क्या होता है, क्रायोजेनिक क्या होता है, क्रायोजेनिक इंजन क्या होता है, इंजन क्या होता है, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। दो और इक्कीस मई 2024 को इसरो ने इंजन के प्री बर्नर जो इग्निशन परीक्षण को सफलतापूर्वक परीक्षण किया था, अर्थात उसने बर्नर को जलाया था जिसके कुछ सेकंड के लिए और अपनी तकनीकी को विकसित किया था। इस प्रकार से जितना इसरो का इस साल का जितना भी प्रोजेक्ट था उसको मैंने यहाँ रीड कर दिया, यहाँ बता दिया। तो आज का प्रश्न आप लोग को रख लेना है याद। आज का प्रश्न क्या है, अंतरिक्ष विज्ञान में और प्रौद्योगिकी में के क्षेत्र में भारत की उपलब्धियों की चर्चा कीजिए। इस तकनीक के अनुप्रयोगों ने भारत के सामाजिक आर्थिक विकास के किस प्रकार से सहायता की है, यह यूपीएससी 2016 का प्रश्न है। इसी प्रकार के प्रश्न bpsc में भी पूछे गए हैं, जहां से कुछ मॉडरेट कर दिया गया था, केवल बताया गया कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में एक अंतरिक्ष खिलाड़ी के तौर पर उभर रहा है। तो कहने का अर्थ यही था, सेम अर्थ 2016 के यूपीएससी के क्वेश्चन के संदर्भ में ही बातें की गई थी। तो इसलिए आपको प्रश्न को जो आंसर राइटिंग प्रोग्राम है उसमें आप भाग लीजिए और रेगुलर आप चीज़ों को कवर करने का प्रयास कीजिए। नहीं तो क्या होता है ना कि आपके पास सभी चीज़ें होंगी पर उसका अंतिम निचोड़ आपके पास नहीं होगा। तो इसलिए शब्द सीमा याद रखिएगा, इसको कहाँ भेजना है, इसको भेजना है आपको YuktiIAS का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जिनका ऐप डाउनलोड नहीं है, जिनका डाउनलोड है उनको पता है। उसमें आपको Hindi news paper analysis है, Hindi news paper analysis कराया जाता है। वो एक पैकेज बना होगा, आप इस पैकेज को खरीद लीजिएगा जो अभी तक नहीं खरीदे हैं, वहाँ पर भेजने का प्रयास कीजिएगा। उसके अलावा कहीं नहीं भेजना। पहले कम्युनिकेशन ग्रुप में भेजा जाता था, लोग एक्टिव नहीं था, पैसे दीजिए अब काम कीजिए। अब बहुत सी चीज़ें हम प्रोफेशनल होने का प्रयास करें, रीज़न उसके पीछे ना कुछ बातें फ्री की मिलती हैं तो लोग सवाल करते हैं सर क्यों नहीं एनालिसिस कराया जाता है। मैं एनालिसिस सब कराऊँगा, टेंशन नहीं लीजिए, वीडियो फ्री रहेगा, बाकी चीज़ें सेवा आपको पे करने को, कि संसाधन को चलाना होता है, इसलिए चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। बहुत न्यूनतम फी लेते हैं हम लोग है, ज़्यादा फी नहीं लेते हैं, मात्र पाँच सौ निन्यानवे रुपये एक साल का वैलिडिटी के साथ हम देते हैं चीज़ों को। प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू ओरिएंट आपको की पॉइंट प्राप्त करने के लिए आपको पेड करना होगा। साथ ही साथ वीकली टेस्ट और डेली टेस्ट के लिए आप इसे पेड कीजिएगा, खरीदिएगा और ध्यान रखिएगा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाभ मिल रहा होगा। तो मुझे जांचने का एक ही आधार है, पी वाई क्यू को, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को पी टी और मेंस दोनों स्तर पर आप मिलाइए, पी वाई क्यू और मेंस के स्तर पर, मेंस के पी वाई क्यू से, तो आप मुझे जांच सकते हैं उसी आधार पर। चलिए आगे हम बात करेंगे। देखिए 70 bpsc और 71 bpsc के लिए क्लासेस चल रही हैं, टारगेट बैच जो हम history, polity, geography, general science, geography, economics, environment and ecology और बिहार स्पेशल को कवर करेंगे। जो साथ ही 30 mcq आपको टेलीग्राम चैनल पर डेली कराया जा रहा है, उससे अधिक क्वेश्चनों का एक्सरसाइज कराया जा रहा है, तो आप लगातार भाग ले, भाग ले सकते हैं। ये आपको 25 सितंबर तक के टारगेट रखे। हालांकि bpsc ने अभी तक अपना डेट अनाउंस नहीं किया, जैसे ही डेट अनाउंस करेगा उसके अनुसार चीज़ें और भी अपग्रेड हो जाएंगी। उसके बाद फाउंडेशन बैच आपका 2 साल का रहेगा, जिसमें हम 1.5 साल तक क्लासेज आपकी लेंगे, क्लासेज प्लस आपको डेली mcq कराया जाएगा, प्लस आपको आंसर राइटिंग प्रोग्राम कराया जाएगा, मेंस आंसर राइटिंग प्रोग्राम। और उसके बाद 6 महीना जो बचेगा, 6 मंथ, उसमें केवल आपको क्या कराया जाएगा, टेस्ट कराया जाएगा, टेस्ट लिया जाएगा जितने भी क्लासेज हुए हैं उसके लिए। तो आप लगातार इन सब चीज़ों को वॉच कर सकते हैं। फी बहुत अफोर्डेबल रखा गया, जिससे दूर दराज के बच्चे भी इसको लाभ ले सकें। ऐसा नहीं कंटेंट में कोई कमी होगी किसी प्रकार का, हम ऐसे ही बातें कर दिए। आप भाग लीजिए, जाके कंटेंट देखिए, कंटेंट उच्च क्वालिटी के, इन चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए हम पीटी फैक्ट एक बात करेंगे। रक्षा उद्योग क्षेत्र में मजबूती देने के लिए भारत अमेरिका में एक अहम फल पहल किया गया, समझौता किया गया। भारत अमेरिका के आधिकारिक मजबूत सहयोग को मजबूत, अधिक मजबूत देने के लिए क्या किया, रणनीतिक साझेदारी। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए रणनीतिक साझेदार देश कौन होता है। अभी हाल ही में मैंने इस पर चर्चा किया है, रणनीतिक साझेदार देश कौन होता है। लिहाज से रक्षा की जरूरतों की आपूर्ति करने के लिए, आपूर्ति करने सुरक्षा का एक समझौता बेहद अहम है। दोनों देशों के बीच संपर्क अधिकारी नियुक्ति का समझौता वैश्विक रणनीति सहयोग के दायरे का विस्तार देगा। इस प्रकार से दो समझौते महत्वपूर्ण हुए हैं। अब इस तरीके से ध्यान रखिए क्या किया गया है। तो रक्षा मंत्री ने रक्षा मंत्री जो भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अमेरिका के भारतीय समुदाय को संबोधित किया। वसुधैव कुटुंबकम दिशा में काम करे अमेरिका के भारतीय समुदाय के लोग। तो मैं बार बार यही बात कहता हूँ आप लोग को भी ना, वसुधैव कुटुंबकम की बात भारत हमेशा बोलता है। भारत का वैश्विक परिदृश्य पूरा बदला, पहले गरीब देश था, अब असली लोग आलसी लोग कहते थे, पर अब क्या है, अब एक्टिव लोग हैं, लोग एक्टिव हो गए हैं, लोग सहयोग करने लगे, विश्व नेतृत्व करने लगे। कहा भारत और अमेरिका एकजुटता वैश्विक शांति और समृद्धि सुनिश्चितता सुनिश्चित करेगा। हमारी सरकारें आई तो रक्षा निर्यात 600 करोड़ था और अब तेईस हज़ार करोड़ है। तो जिसे कितना विस्तृत 2014 के बाद आंकड़े बदले हैं, तो इस आंकड़े को याद रखना भी वर्तमान में भारत का जो रक्षा निर्यात है तेईस हज़ार करोड़ का है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखना है। भारत इंडो पैसिफिक कमांड, जो इंडो पैकम पैकोम कहा जाता है, फ्लोरिडा में विशेष ऑपरेशन कमांड और बहरीन में अमेरिकी नेतृत्व वाली बहुराष्ट्रीय संयुक्त सेना के तीन कर्नल स्तर के अधिकारी तैनात करे करेगा। तो इस तरीके से कहाँ तैनात होगा ये भी याद रखना है। साथ ही साथ याद रखना है कि बदलते भारत बदलने में अपने बदले में औद्योगिक आधार पर एक सहकारी उद्योग आचार संहिता स्थापित करेगा, जिसमें हम सहकारी जो सरकारी उद्योग आचार संहिता क्या काम करेगा। अच्छे ध्यान रखिएगा, इसे फर्म भारतीय फर्म स्वेच्छा से अमेरिका को प्राथमिकता सहयोग देने के लिए हर उचित प्रयास में सहमत होंगे। अमेरिका ने अपने नाटो सदस्य समेत सत्रह देशों से जो है ना एक समझौते किए हैं, एस ओ एस ए। तो ध्यान रखिएगा यह क्या होता है, भारत उसका अठारहवां साझेदार है। तो एक पीटी फैक्ट याद रखिएगा, जिस तरीके से जो समझौता फर्म होता है तो इस तरीके से याद रखना आप लोगों को पीटी फैक्ट के तौर पर। इसमें सत्रह देश कौन कौन से याद रखना, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, डेनमार्क, एस्टोनिया, फिनलैंड, इसराइल, फिर उसका Italy, Japan, Latvia, Lithuania, Netherland, Norway, दक्षिण कोरिया, उत्तर सिंगापुर, स्पेस, स्पेन और स्वीडन, ब्रिटेन आदि देश शामिल। तो इस तरीके से एक नाम याद रखना है, ये अठारहवां देश भारत हो गया जिसमें यह समझौता हुआ है, जहाँ पर हम आचार संहिता लागू करेंगे। तो इस तरीके से चीज़ों को याद रखना है। पीटी फैक्ट तीन चार जगह से आपको प्राप्त हुआ है तो इसे याद रखना है। क्लियर है? चलिए आगे हम बात करेंगे। <coughs> देखिए कंफ्यूज नहीं होइएगा आप लोग, पैनिक नहीं होइए, चीज़ों को लगातार हम करने का प्रयास करते हैं। कुछ पर्सनल इशू हो जाते घर तो उसे हमको निपटाना भी ज़रूरी होता है ना। आप लोग केवल चीज़ों को जब जब दिया जा रहा है लाभ लीजिए, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें करा दिया गया है और जो आने वाले समय में उससे बाहर एग्जाम में प्रश्न नहीं होंगे, उसी को बार बार रिवाइज कीजिए, ठीक है ना। मानते एग्ज़ाम आपका पास में है तो आप कंफ्यूज हो जाइएगा, सर अभी तक कवर नहीं हुआ है, पर जो जितना इंपॉर्टेंट टॉपिक हो लगभग कवर हो गया। जितना मैं एक बीस दिन से क्लास नहीं ले रहा था उसमें वही सब टॉपिक आपको रिवाइज हुए, आप एक बार पलट के तो देखिए। चलिए आगे हम बात करेंगे। उत्तरी उत्तरी क्षेत्र में जलाशयों के समान स्तर से कम हुए, तो सी डब्ल्यू सी का एक रिपोर्ट आया जिसमें देश में प्रमुख जलाशयों में भंडारण वर्ष के पिछले तुलना में उल्लेखनीय सुधार हुआ है, तो लेकिन कुछ क्षेत्रों में विशेष रूप से उत्तरी क्षेत्र में जलाशयों में समान स्तर से कम बना है। तो आने वाले हितों आने वाले दिनों में पानी की उपलब्धता प्रभावित कर सकता है। केंद्रीय जल आयोग, तो मुझे चलिए प्रश्न बताइएगा, केंद्रीय जल आयोग आयोग की स्थापना कब की गई थी, इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है और साथ ही साथ ये किस मंत्रालय के तहत काम करता है, किसके मंत्रालय के अधीन काम करता है, तो ध्यान रखिएगा। चलिए आगे हम बात करेंगे कि 155 जलाशय, देश भर में 155 जलाशयों के जल संग्रह स्थिति शुक्रवार को नवीनतम रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट में क्या किया गया कि जलाशयों में उपलब्ध संग्रहण क्षमता 130.88 आपको क्या है अरब घन मीटर, अच्छा बी सी एम कहा जाता है इसे, क्षमता है जो कुल संग्रहण क्षमता का बहत्तर फीसदी है, जो हमारा कुल क्षमता उसका बहत्तर फीसदी है। तो आपको यहाँ से पीटी फैक्ट प्रश्न पूछा जा सकता है। इस तरह से जलाशयों जल भंडारण समान स्तर कम करने पिछले वर्षों इसी अवधि में दर्ज आपको इस तरह बी एम सी था 114, तो कितना हम बढ़े हैं ये भी याद रखना आप लोग को। जल रपट जलाशयों में जल भंडारण स्तरों को बेहतर करने के लिए तो चलिए ये सब आंकड़े दिए गए, उतना आंकड़ों पर ध्यान नहीं देना, दो तीन आंकड़ा अपने अपने राज्यों के आंकड़े याद कर लेना। जैसे आप बिहार के होंगे तो बिहार, बंगाल के होंगे बंगाल, आप महाराष्ट्र के होंगे महाराष्ट्र का, इस तरह गुजरात के होंगे गुजरात का, यूपी के होंगे यूपी का याद कर लेना है। इस तरीके से जलाशय हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान जलाशयों में भंडारण समान स्तर से कम है। इस तरह के जलाशयों में उनकी क्षमता केवल तिरपन फीसदी है। इस तरह आंकड़े दिए गए हैं, तो आप इन सब चीज़ों को थोड़ा सा कवर करने का प्रयास कीजिएगा। कि जो चीज़ें दी जा रही है उसको थोड़ा सा कवर कर लेना। अब ई कॉमर्स नीति में देरी उपभोक्ताओं के हित में नहीं है, तो लगातार नियम देखिए, नियम बनाना जरूरी है, नीति बनाना जरूरी है। क्या होता है कि ई कॉमर्स जो क्या थे लेकर चिंता जताई है, जो हमारे ई कॉमर्स पीयूष जो उद्योग मंत्री वाणिज्य उद्योग में पीयूष गोयल, उन्होंने चिंता जताई है। अब उपभोक्ता और छोटे दुकानदार दोनों हितों के लिए जायज़ थी। छोटे दुकानदार ई कॉमर्स कंपनियों की गैर प्रति प्रतिस्पर्धात्मक रवैये से प्रभावित हो रही है, अपने मनमानी तरीके से वो पैसे वसूलते हैं। जैसे हालिया में आप समझ सकते हैं इसका एग्जाम्पल यहाँ से, जैसे गूगल प्ले स्टोर पर गूगल प्ले स्टोर पर अगर ऐप आपको रखना है तो तीस परसेंट अपना कुल कमाई का देना होगा। तो ये सब बातें उभर कर सामने आई थी ना, जिससे लोगों की फी बढ़ गया था। तो ये सब चीज़ें आपको समझने की आवश्यकता होगी। तो आपको समझने की आवश्यकता है कि इस तरह कॉमर्स जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं, जो जहां पर हम बाज़ार ई मार्केटिंग करते हैं, उसमें जो मनमाने तरीके से पैसे लिए जाते हैं, अपने अपने तरीके से प्रोडक्ट का रिव्यू लिया जाता है, तो इस तरीके से हमें नियम कानून बनाने की आवश्यकता है। तो इसी तरह से, तो इसी तरीके से उपभोक्ता हेल्पलाइन पर ई कॉमर्स कंपनियों के खिलाफ शिकायतों की संख्या चार लाख के पार चली गई। लोकसभा चुनाव से पहले वाणिज्य उद्योग मंत्री अधिकारी अधिकारियों की नीति तैयार करने की बात कही थी। अभी कानून के रूप में बेचा जा चुका है सामान वापस लेने के लिए बाध्य नहीं है। ई कॉमर्स कंपनियां हमने रिफंड कर देता है, बहुत से बहुत से प्रोडक्ट रिफंड कर देता है ना, उसके लिए बाध्य नहीं है कि मुझे पैसे मैं मुझे ये प्रोडक्ट पसंद नहीं आया तो उसे वापस करके मेरा पैसा रिटर्न कर दो। बहुत से प्रोडक्ट में, कुछ प्रोडक्ट में है पर बहुत से पैसे प्रोडक्ट में ऐसा नहीं है, उसे रिफंडेबल कर देता है, दूसरा आपको सामान देगा, दूसरा भी निकल गया। मैंने खुद इसका एहसास किया जो आपको इससे आपको कौन सी कंपनी एक है जो सबसे सस्ता देती है, मैंने मजाक मजाक में अपने दोस्त के कहने पर आ, आ जियो नहीं है, मैं भुला रहा हूँ अभी उनका नाम, पिंक कलर का उसका लोगो है, उसने उसमें परचेज कर दिया और वो शर्ट था शर्ट था लगभग पंद्रह सौ का शर्ट था, वो मुझे पसंद नहीं है। मैंने रिफ़ंड करने का प्रयास किया तो रिफ़ंड नहीं हुआ, बोला दूसरा प्रोडक्ट दूसरा प्रोडक्ट भेजा तो वो भी डैमेज था। तो अमूमन मुझे उस प्रोडक्ट को रखना पड़ गया। तो यह मनमानी है ना उपभोक्ताओं के साथ। आपको क्या करना होगा, वो प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट आपको रिटर्न करना होगा, मुझे पसंद नहीं है। तो इस प्रकार के कानून बनाने की ज़रूरत है। 2019 से जारी हुआ है मसौदा, उस पर काम कर रहा है, अब नियम बनाने की बात कर रही है। तो ये सब टीपीटी फैक्ट आपको याद रखना। चलिए आते हैं, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको संपादकीय, जहाँ चुनौतियों को बरकत समाधान का प्रयास करना। देखिए अगले पाँच वर्ष दुनिया का संकट का काल मंडरा रहा है। अभी पश्चिम एशिया में इजराइल ईरान के बीच तनाव का चरम पर है। दक्षिणी एशिया में अशांति बढ़ रही, दक्षिणी चीन में चीन के आक्रामक रवैये तनाव बढ़ रहे हैं। यूक्रेन रूस युद्ध के बाद समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है। भारत के पड़ोसी राजनीतिक अस्थिरता जारी। ऐसे समय में विश्वव्यापी अशांति और आर्थिक चुनौतियाँ उभर कर सामने आएगी। देश संघर्षरत कर रहे हैं। कठिन समय में कई देश बीच संबंध कटुता हो जाता है। विश्व शांति के लिए भी जो देशों के मध्य मजबूत संबंधों को जरूरत है। मौजूदा विश्व संक्रमण के दौर से गुजर रहा है। अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ विफल हो रही है। संयुक्त राष्ट्र अपनी प्रासंगिकता खो रहा है। इतना आपको चिंता का विषय है जिसमें हम बात करें भारत के पड़ोसियों की बात करें, उसके बाद हम दक्षिण पूर्व एशिया की बात करें, चीन सागर की बात करें, एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया के साथ हम पूरे एशिया की बात करें, यह क्षेत्र आपको प्रभावित है। यूक्रेन और रसिया क्षेत्र प्रभावित है। हम बात करें अफ्रीके के कंट्री में, वहाँ पर आपको हूती समुदाय का जो विवाद चल रहा है ये भी प्रभावित कर रहा है। तो इस तरीके से पूरा विश्व प्रभावित है इन सब मुद्दों को लेकर। तो क्या होता है कि जलवायु परिवर्तन का प्रभाव आपको लगातार देखने को मिल रहा है। अगली पीढ़ी तक ये उभर कर सामने आए। बार बार अपने प्राकृतिक आपदाएँ बढ़ रही हैं। अभी केरल का मामला देख सकते हैं, उत्तराखंड का मामला देख सकते हैं भारत के नज़रिए से। तो आपको ध्यान रखना, प्राकृतिक आपदाएँ बढ़ रही है। भविष्य में महामारी की खतरा बढ़ रही है। एमपॉक्स जैसे अभी मैंने कल ही आप लोगों को चर्चा किया था, सात वायरस पर डब्ल्यू एच ओ ने क्या कर रखा, आपातकाल की घोषणा कर रखा है। तो आपको यह 2019 के बाद की ही बात हो रही है, कोरोना के बाद के बाद हम चर्चा कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखने वाली होगी, जहाँ पर अस्थिरता, बेरोजगारी, मंदी बढ़ जाएगी, जिससे विकास और निजता के सवाल उभरेंगे। विकास, सतत विकास के कॉन्सेप्ट जो हमने बना रखे एस डी जी गोल सैंतालीस तक, आपको ध्यान रखना है, सॉरी तीस तक, तीस तक बना रखे, तो उसको हम कैसे पुनर्स्थापित करेंगे, उसको कैसे हम प्राप्त कर सकें, जिसके आंकड़े यह कहते हैं कि अभी तक पूरा नहीं हुआ है। तो हम किस रूप से आगे देश को बढ़ाएंगे, सतत विकास, जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर हम कैसे चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे। हम जलवायु परिवर्तन मानव स्वास्थ्य प्रभावित कर रहा है, जिससे बीमारियां, मृत्यु दर बढ़ रही है, जानवरों में मानवों के विषाणु, जेनेटिक रो-, रोगों की संख्या बढ़ रही है। तो ये सब कैसे जैविक हथियारों का उपयोग लगातार बढ़ने का प्रयास, जिससे महामारी, अभी कोरोना का जो कॉन्सेप्ट था जिस पर बातें की जा रही थी, यह कोरोना मानव जनित वायरस क्रिएट किया गया था, ऐसा बातें उभर कर आई थी। हालांकि जांच में सब चीज़ें नहीं आई, क्योंकि इकोसिस्टम काम करता है ना। अगले पाँच वर्ष विश्व आर्थिक विषमता के बढ़ने की संभावना, इसके कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था असमानता की बात की, प्रौद्योगिकी विस्तार की बात हो रही है, आर्थिक विषमता बढ़ जाएगी, ये सब बातें हो रही है। अगले पाँच वर्षों में विश्व राजनीतिक तनाव कई कई रूपों में बदल जाएंगे, कारण हो सकते हैं, जिसमें हम बात करेंगे अमेरिका चीन, अमेरिका चीन जैसे देशों की बात हो रही है, रूस जैसे महाशक्तियां बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ सकती है, मध्य पूर्व यूक्रेन और कश्मीर जैसे क्षेत्रों के लिए जारी संघर्ष और भी बढ़ सकते हैं, तनाव पैदा हो सकता है, आर्थिक स्थिरता, वैश्विक अर्थव्यवस्था प्रभावित होंगी, विश्व के प्रौद्योगिकी निजता के बीच चुनौतियों, मसलन डेटा जो मसलन डेटा सुरक्षा एक बड़ी चुनौती होगी। एआई का कॉन्सेप्ट अभी हाल ही में देखे होंगे, एक एआई का प्रभाव आया था जिसमें जो अमेरिकी उम्मीदवार, अमेरिकी राष्ट्रपति कुमार डोनाल्ड ट्रंप और जो भारतीय मूल की जो मूल की जो अमेरिकी राष्ट्रपति उम्मीदवार हैं, उनका दोनों का वीडियो बना दिया गया, उनका बच्चे तक पैदा कर दिए गए। नेक्स्ट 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 क्या हुआ, नेक्स्ट आपको बना दिया गया ट्रंप। तो सोच के देखिए एआई का दुरुपयोग, डाटा सुरक्षा कैसा हम लोग चुनौती का विषय बना हुआ। तो ये सब मुद्दे क्या होंगे, एक दूसरे को प्रभावित किया। ऑनलाइन फ्रॉडिंग की बात होती है, निगरानी चुनौती होती है, कृत्रिम मेधा विकास में निजता बुरे जटिल प्रश्न करें, इंटरनेट ऑफ थिंग्स विकास के साथ अधिक से अधिक युक्तियाँ डिवाइसेस ऑनलाइन होंगे जिससे निजता के मुद्दे बढ़ेंगे, यह कहीं ना कहीं कंफ्लिक्ट पैदा करेगा। सोशल मीडिया विकास के साथ निजता के मुद्दे जटिल हो जाएंगे। ये सब चीज़ें उभर कर सामने। कुल मिलाकर बात की जाए कि जो हम वैश्विक पटल पर जो चुनौतियाँ हमारे पास है उसके लिए बरकत समाधान क्या है इसे ढूंढने के लिए कि ध्यान रखिएगा, जलवायु परिवर्तन के प्रति जागरूकता बढ़ाना होगा, इसके प्रभाव को कम करने के लिए कार्रवाई करनी होगी, इनके काम कम कम करने के महामारी से लड़ने के लिए प्रतिक्रिया सुधार करने की आवश्यकता होगी, वैश्विक सहयोग सूचना आदान प्रदान करने के लिए विकासशील देशों के स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करने की आवश्यकता होगी। कुल मिलाकर हम डेटा अगर सुरक्षा की हम बात करें तो प्रौद्योगिकियों की निजता सुरक्षा की बात करें तो हमें क्या होगा, भरकस काम करने होंगे। ऐसा नहीं कि केवल बातें हो जाएगी, उसके लिए नियम कानून बनाने होंगे, सभी देशों के एक दूसरे के साथ सहयोग करने होंगे। अगर अमेरिका का डाटा भारत में लीक हो रहा है, भारत का डाटा यूक्रेन में लीक हो रहा है या जर्मनी में लीक हो रहा है, तो आपको सभी देशों की संस्थाओं को एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना, तभी जाके इस प्रकार के जो, जो लोग हैं ना, जो गलत प्रवृत्ति के लोग, नेगेटिव माइंडसेट के लोग, उनको कंट्रोल किया जा सके। पर सभी का बिजनेस लगा हुआ है। यहाँ पर हम बात करें, भारत संस्कृति विश्व भर में फैली हुई है, यह सांस्कृतिक आदान प्रदान का प्रमुख केंद्र बना हुआ है। इसके पास वैश्विक मुद्दों के समाधान का नेतृत्व करने की क्षमता है, जैसे जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद, आर्थिक विकास। भारत के शिक्षा अनुसंधान क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ रहा है, यह विश्व के लिए एक प्रमुख शिक्षा अनुसंधान केंद्र बढ़ के उभरा है। तो कुल मिलाकर हम बात करें वैश्विक स्वास्थ्य में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। हम जलवायु परिवर्तन के से लेकर अपने जो भी सक्षम चुनौतियाँ उसको समाधान के लिए भारतीय परिवेश में हम क्या निकालना चाहते हैं, भरकस प्रयास करना चाहते हैं, ये सब मुद्दे बताए गए। कुल मिलाकर आपको इससे विश्व बृहत रूप से आपको ना वर्तमान में जो चुनौतियां हैं उसका एक की पॉइंट मिलेगा। तो इसका की पॉइंट आप लोग बनाकर आप मुझे आज शेयर करेंगे सभी बच्चे।
यह जो लेख है ना, इसमें जो भी समस्या विश्व का है, भारत का है, इसमें चर्चा किया गया आज के समय, जो आपको पॉलिटिकली तो देगा ही, इंक्रीज करेगा। आपके पास आईआर इंटरनेशनल रिलेशनशिप में क्या-क्या चीज़ें बदल रही है, नेशनल इश्यूज़ क्या है, इंटरनेशनल इश्यूज़ क्या है, उसको बेहतर करने का की पॉइंट देगा। तो आपको की नोट्स बनाकर आपको भेजना है, पॉइंट वाइज बनाइएगा और निष्कर्ष में लिखिएगा कि आपने इस लेख से क्या समझा, ठीक है ना। इसको कहाँ भेजना है, कम्युनिकेशन ग्रुप में, कहाँ के yukti ias के कम्युनिकेशन ग्रुप पर भेज देना है। जो जो लोग वहाँ पर सभी लोग शामिल है। और एक्टिव मोड में काम कीजिए, इस समय बर्बादी नहीं होता, एक्टिव मोड में काम करने की आवश्यकता है। देखिए लेटरल एंट्री के बारे में लगातार बात हो रही है। देखिए इसके पॉजिटिव नेगेटिव एस्पेक्ट दोनों समझने का प्रयास करेंगे। देखिए मैंने पहले भी बताया था, कोई नियम कानून है, नियम कानून गलत नहीं होता है। अगर बहुत से लोगों ने मिलकर इस कानून को बनाया है तो कुछ आगे के विचारों को सोच के समझ के बताया बनाया होगा, पर इसकी प्रक्रिया गलत हो सकती है, अनुसरण करने की तकनीक गलत हो सकती है और धरातल पर ग्राउंड लेवल पर इसके कैसे प्रयोग किए जा रहे हैं ये गलत हो सकते हैं। यह मैं मानता हूँ, इस चीज़ को समझने की आवश्यकता है। मैं भी यह मानता हूँ कि देखिए यूपीएससी में प्रतियोगिता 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 होती है, होनी चाहिए, लगातार और भी कठिन होनी चाहिए, अच्छे अच्छे कैंडिडेट होने आने चाहिए। पर इसके साथ साथ समाज में ऐसे लोग हैं ना जो बिना पढ़े बिना एग्ज़ाम दिए बेहतर, इनसे कहीं बेहतर अपनी क्षमता निर्माण किए हुए। जैसे आप सोच सकते हैं, अभी मैं बात करूं आपको अन्ना हजारे की बात करूं, अन्ना हजारे की बात करूं, उससे पहले बात करूं मैं आपको श्री श्री रविशंकर, श्री श्री रविशंकर, उसके बाद बात करें आपको जो हमारे नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, नोबेल पुरस्कार विजेता है, उस प्रकार के लोग या इस प्रकार के क्षेत्र के अन्य लोग जो हमारे ग्राउंड लेवल पर काम कर रहे हैं, उनके पास सोशल इको इको और आपको नेचुरल नेचुरलिटी ज्ञान इनके पास ज़्यादा है। तो इनके आइडियोलॉजी को हम कैसे सिस्टम में उपयोग करेंगे, यह इनसे बेहतर कोई नहीं बता सकता है। तो ऐसे लोगों की एंट्री ज़रूरी थी, मैं भी यह मानता हूँ। उसमें आप और आपके आसपास के लोग शामिल हो सकते हैं, पर लेटरल एंट्री कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, लेकिन साक्षात्कार के बाद ही चयन होगा। यह प्रक्रिया बताई गई थी, यह समझना जरूरी है। सिविल में सेवा में लेटरल एंट्री देना तभी उस अपने उद्देश्यों की प्राप्ति कर सकते जब चयन प्रक्रिया राजनीतिक हस्तक्षेप से बचाया जा सके। यही बातें मैं भी बोल रहा हूँ। यहाँ पर प्रक्रिया आपको बेहतर करनी होगी। मैं अभी क्या बोला, तीन ही शब्द यूज़ किया ना, प्रक्रिया को बेहतर कीजिए, उसमें राजनीतिक हस्तक्षेप, राजनीतिकरण उसका प्रयास कम हो, तो प्रवेश जो पास प्रवेश जो इतिहास में है तो ये सब चीज़ें उनका लाभ ले सकते हैं। जैसे बात करें रघुराम राजन, रघुराम राजन, नंदन नीलेकणी सिर्फ शानदार काम किया है, तो इन सबको लिया जा सकता है। एस एस स्वामीनाथन, वी कृष्णमूर्ति, सैम पित्रोदा, तो इस प्रकार का नाम है जो भारतीय प्रधान उन्नत अहम भूमिका निभाई है। पूर्व प्रधानमंत्री महेंद्र मनमोहन सिंह उन्नीस सौ इकहत्तर में वाणिज्य उद्योग क्षेत्र के मंत्री आर्थिक सलाहकार के तौर पर नियुक्त किया गया था। उन्होंने सिविल सेवा परीक्षा नहीं दी है, तो कैसे नियुक्त किया गया? तो हम मनमोहन सिंह के उपयोगिता को जान रहे हैं ना, उन्होंने जी जो एलपीजी का दौर लाया, कैसे लाया बेहतर। तो क्या कोई आईएएस इस तरीके का प्रयोग करता है? आईएएस का प्रयोग, आईएएस जो आईपीएस है, जो संस्था सरकारी संस्थाएं के लोग हैं, वो प्रशासनिक नियंत्रण, प्रशासनिक क्रियान्वयन, प्रशासनिक समन्वय में बेहतर कर रहे हैं, उनका अपना अलग क्षेत्र है। पर हम इससे अलग हटकर एक जनसाधारण के तौर पर सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक सुधारों को कैसे ग्राउंड लेवल के समस्याओं को समझ सकते हैं, जो लोग ग्राउंड लेवल पर वही समझा सकते हैं, वही लोग इम्प्लीमेंट करा सकते हैं। इसलिए ऐसे लोगों का होना बहुत ज़रूरी है। पर मैंने तीन शब्द यूज़ किया, उस शब्द का प्रयोग आप लोग भी कीजिएगा, वही लेटरल एंट्री के लिए बेहतर विकल्प दे सकता है, सरकार उससे लाभ ले सकती है, आप उससे लाभ कमा सकते हैं। कुल मिलाकर यही सब बातें हैं। आपको जितनी बातें यहाँ कही जाएंगी उनके पीछे का मतलब यही होगा, लेटरल एंट्री के जुड़ी चिंताएँ क्या है, भ्रष्टाचार है महत्वपूर्ण, जो दूसरे सिविल सेवा अधिकारी जिला स्तर पर कार्य करते हैं, प्रशासन जमीनी वास्तविकता अच्छे से समझता है, उसे गांव, जिला, राज्य से बेहतर अनुभव प्राप्त हो जाता है। तीसरे ऐसा कि किया जाए निजी क्षेत्र के मैनेजर सार्वजनिक क्षेत्र के प्रबंधन अवसर विफल हो जाते हैं। तो इस प्रकार के चीज़ें चिंताएं के दौर है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम बेहतर संयुक्त सचिव, सचिव, निदेशक के जैसे पद रिक्त रह जाते हैं, उनको इन लोगों के साथ भर सकते हैं और ये भरा भी जाना चाहिए, मेरा भी यही मेरा भी यही मानना है। पर इसके लिए प्रक्रिया प्रोसेस जो हमारा है वो न्यूट्रल होना चाहिए, वो किसी प्रकार भ्रष्टाचार मुक्त होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, ये सब चीज़ें उभर कर सामने आती है। तो चलिए फिर कल मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।